मुख मंतर योगी आदित नात को मंच पे शोड़ने के बाद यानि हेली पैड अस्तल पे छोड़ने के बाद अब अधिकारी निकल ले हैं कूवर सिंग डिगरी कॉलेज के मैदान से निकल ले हैं और प्रमुख सच्छी दूर्गापरसाद मिस्तरा जी भी आज ये सवाली मु भी देख सकते हैं डियाईजी जीला अधिकारी लोग अप हेली पैड अस्तल से रवाना हो रहे हैं मुख मंत्री योगी आदितनात मंच से सीधे हेली पैड अस्तल पर आये हैं जहां उनको छोड़ने के बाद भारती जंता पार्टी से जूड़े नेता मंत्री विधायक सांसर उसके पहले हम ने जो दोतचे की आदिकारी івके साथे कभिषन थे ढाएज़ भीकास समिच्छा बैठक होनी है विकास समिच्छा बैठक में मुक सच्च्छु क्या होगा अब देखने वाली बात होगी हला कि मुखमंत्री होगी आदी तनाथ मंच से कहा कि दुर्गा परसाद मिश्रा आज आपके बीच में है वही दुर्गा परसाद मिश्रा है जो बलिया में पढ़े हैं जो प्रमुकि सची हों है उत्तरपधिशासन के लेकिन अब दुर्गा परसाद मिश्रा आज बैठक में समिच्छा बैटक में क्या नीड़ा लेते हैं क्या बलिया को मिटकल कालेज मिलेगा इन तमाम चीजों पर जीस तरीके से मुखमंत्री ने सीधा एलान किया है कि बलिया में मिटकल कालेज बनेगा अब उस लेकिन एक मामला आ रहा है जमीन की जमीन अगर बलिया में मिल गया त तो मिटकल कालेज बनने से कोई रही नोख सकता यह दावा है के जन प्रतनीदियों का यहां के अधिकारियों का आप देख सकते हैं कि यहां पर कड़ी सुरच्छा के बीच यहां पर लोग जा रहे हैं एक तरफ देखें बच्चों में कितना उश्चा है यहां देख रहे हैं देना चाहता हूं कि मुखमंत्री के कायकर्म को लेकर 50,000 से अधिक लोगों ने 50,000 से अधिक लोगों ने कायकर्म में सिकत की है बलिया बलिदान दिवस के आउसर पर आयोजित कायकर्म हम जो आज जन सलाब उमड़ा है मुखमंत्री को देखने के लिए बलिया के करांतिकार हुआ है लिपाइड अस्थल पे हम पहुच रहा हैं लिपाइड अस्थल पे आपने देखा आज इस तरीके से भारती जंता पार्टी और खास तरवे सासन से जुड़े लोगों ने इस तरीके से मुखमंत्री योगी आदितनात का श्वागत किया अभिनेंदन किया फिर हम आज कर मेरू से जस्वाल नहीं कार